Hey guys, welcome to Competitive Pathshala. तो कैसे हैं आप सभी लोग? तो गाइस आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। तो इस वीडियो में बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। जैसे कि आपको पता है कि लॉकडाउन 5.0 का जो अनाउंसमेंट किया था सरकार ने 31 मई को, उसके बाद सबसे ज़्यादा जो चेंजेस और या फिर आप कह सकते हैं बदलाव देखने को मिला है वो है यातायात के साधन। बसेस, टैक्सीज, इसके अलावा कैब वगैरह सब कुछ शुरू हो चुकी हैं और सामान्य जैसे पहले सवारियाँ बैठा करती थी वैसे ही अब भी बैठेंगी, लेकिन बसों में जो है वो जितनी सीटें हैं सिर्फ उतने ही लोग अलाउ किए जाएंगे, सिर्फ उतने ही सवारी अलाउ किए जाएंगी। तो जैसा कि आपको भी पता है कि UP से या फिर अन्य राज्यों से भी दिल्ली में जो है बसें चलाई जा रही हैं, जो अ, सरकारी बसें हैं वो चल रही हैं एक राज्य से दूसरे राज्य। लेकिन यहाँ पे आपको ये भी पता होगा कि दिल्ली जो बॉर्डर है, दिल्ली के जो मुख्यमंत्री हैं केजरीवाल, उन्होंने सील कर दिया है और अभी बाहर से मतलब कि अलग राज्यों से दिल्ली में कोई आ जा नहीं सकता है, ठीक है। तो एक हफ्ते का उन्होंने समय बोला था कि 8 जून से जो है दिल्ली की जो बॉर्डरें हैं खुल जाएंगे, उसके बाद UP या फिर अलग-अलग राज्यों से दिल्ली में, दिल्ली के जो लोग हैं जो बाहर फंसे हुए थे वो बसों से आ सकेंगे। लेकिन यहाँ पर कुछ ऐसा लग नहीं रहा कि बॉर्डर अभी खुलेंगे। देखिए इसी के बारे में जो न्यूज़ है उसी पे हम लोग बात करने वाले हैं, ठीक है। और आज जो मीटिंग हुई थी उसी के बारे में हम लोग बात करेंगे कि क्या निर्णय लिया जा सकता है, किस तरफ रुझान आ रहे हैं कि आठ को मतलब 8 जून को जो दिल्ली का बॉर्डर है वो खुलेगा या नहीं खुलेगा, उसी के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। तो वीडियो में बने रहिए और ऐसे ही न्यूज़ अपडेट्स के लिए और जॉब अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा हमारे यूट्यूब चैनल Competitive Pathshala को और बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि जो भी अपडेट हो उसकी नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो गाइस जैसा कि आप हेडलाइन भी देख सकते हैं, दिल्ली UP HARYANA border, दिल्ली के सभी सील बॉर्डर खुले या नहीं, केजरीवाल आज ले सकते हैं फैसला। तो उत्तर प्रदेश और HARYANA से सटी राजधानी दिल्ली की सील सीमाएं खुलेंगी या नहीं, इस पर मुख्यमंत्री Arvind kejriwal शनिवार को कभी भी फैसला ले सकते हैं, ठीक है। आज ही फैसला लिया जाएगा इसके बारे में। और माना जा रहा है कि सीएम केजरीवाल जनता की राय को तवज्जो देंगे और दिल्ली के सभी सीमाओं का खोलने का फैसला लेंगे। तो ये बहुत ही अच्छी बात है कि जो जनता की राय उन्होंने मांगी थी और उस पर तवज्जो करके, ये राय पे तवज्जो करके और निर्णय लिया जाएगा और एक तरह से सीमाओं को खोलने का जो है फैसला आएगा, ऐसा सब सोच रहे हैं।
हम आपको ये बता दें कि दिल्ली में सत्तासीन आम आदमी पार्टी सरकार ने ईमेल, व्हाट्सएप मैसेज के जरिए लोगों से पूछा था कि क्या HARYANA और UP की सटी सीमाओं को खोल देना चाहिए या नहीं। इस पर सात लाख लोगों ने अपनी प्रतिक्रिया बताई थी। बताया जा रहा है कि सबसे ज़्यादा सुझाव व्हाट्सएप के जरिए आए हैं। सुझाव देने वाले ज़्यादातर लोग चाहते हैं कि UP और HARYANA से लगी दिल्ली की सीमाएं खोल दी खोली जानी चाहिए। इस तरह का जनमत आने के बाद बागद इस बार में फैसला लेने के विशेषज्ञों की चर्चा के बाद मुख्यमंत्री शनिवार को घोषणा करेंगे। और यहाँ पर जो है एक बहुत ही अच्छी खबर आपको यहाँ पे पूरी तरह से समझ में आ जाएगी कि जनादेश जो है वो केजरीवाल ने मांगा था और उसके बाद सभी लोगों की यही राय है कि UP और HARYANA से जो दिल्ली की सीमाएं हैं उनको सील नहीं करनी चाहिए, अब खोल देनी चाहिए। और कहीं ना कहीं जो है आज निर्णय भी यही आएगा कि दिल्ली का बॉर्डर खोल दिया गया है। साढ़े सात लाख लोगों ने सुझाव भेजे हैं अलग-अलग ईमेल, व्हाट्सएप और मैसेजेस के जरिए। मुख्यमंत्री Arvind kejriwal की अपील पर शुक्रवार शाम तक ईमेल पर दिल्ली के करीब पाँच हज़ार लोगों ने अपने सुझाव भेजे हैं, जबकि व्हाट्सएप पर सात लाख लोगों ने सुझाव भेजे हैं। इसके अलावा तिरपन हज़ार लोगों ने कॉल करके सुझाव दर्ज कराए हैं। इस तरह मुख्यमंत्री Arvind kejriwal को सीमाएं खोलने से लेकर साढ़े सात लोगों के अधिक लोगों ने सुझाव भेजे। बता दें कि बीते सोमवार को मुख्यमंत्री Arvind kejriwal ने व्हाट्सएप ईमेल हेल्पलाइन के जरिए जनता की राय को लेकर घोषणा की थी। उसी समय से लोग अपनी राय दे रहे थे। दिल्ली सरकार की जो टीम है जनता के हर सुझाव को देख रही थी और विश्लेषण रिपोर्ट भी तैयार कर रही थी कि किसकी क्या राय है। दिल्ली सरकार ने सोमवार को एक हफ्ते के लिए दिल्ली की सीमाएं सील की हुई है। केवल ज़रूरी सेवाओं से जुड़े व्यक्तियों और गाड़ियों और सरकारी नौकरी व पास वालों को आने जाने की इजाज़त है। तो यहाँ पर पूरे जो आप कह सकते हैं चांसेस बन रहे हैं, जो निर्णय लिया जाएगा उसमें यही निर्णय लिया जाएगा कि दिल्ली की जो सीमाएं हैं खोल दी जाएंगी। तो यही अपडेट है गाइस, क्योंकि जनादेश जो है, जो जनता का मत है वो ज़्यादातर है। जैसा कि आपने देखा भी वीडियो में, साढ़े सात लाख लोगों ने जो है वोट किया इसके लिए कि जो दिल्ली से जो सीमाएं सटी हैं HARYANA और उत्तर प्रदेश की वो खोल दिया जाए, मतलब दिल्ली की सीमाएं को खोल दिया जाए और ऐसे जो लोग अभी भी बाहर फंसे हुए हैं वो आसानी से घर पहुंच सके। तो यही अपडेट थी गाइस जो कि आप लोगों तक पहुंचानी थी। आशा करता हूँ वीडियो हेल्पफुल लगा हो। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिएगा और इसके अलावा चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि जो भी अपडेट हो उसकी नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो अभी तक के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, सुरक्षित रहें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।